प्रिंग इन्फो बेल्स जीवत इसका पानी है हाथें लगाओगे डर जाएगी बाहर निकालोगे मर जाएगी हाथें लगाओगे डर जाएगी बाहर निकालोगे मर जाएगी मचली पूछ हिलाती है, जल्दी हाथ ना आती है पकड लोगे तो फिसल जाएगी, फिसल जाएगी तो भाग जाएगी मचली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है तितली रानी तितली रानी इतने सुन्दर पंक कहां से लाई हो क्या तुम कोई शहजादी हो परिलोक से आई हो तितली रानी तितली रानी इतने सुन्दर पंक कहां से लाई हो क्या तुम कोई शहजादी हो परिलोक से आई हो फोल तुमें भी अच्छे लगते फूल हमें भी भाते हैं वो तुमको कैसे लगते जो फूल तोडने जाते हैं तितली रानी तितली रानी इतने सुन्दर पंक कहां से लाई हो क्या तुम कोई शहजादी हो परिलोक से आई हो तितले रानी तितले रानी इतने सुन्धर पंक कहां से लाई हो क्या तुम कोई शहजादी हो परिलोक से आई हो फोल तुमें भी अच्छे लगते पूल हमें भी भाते है वो तुमको कैसे लगते जो फूल तोड़ने जाते हैं ये है मेरी गुडिया रानी मुझसे सुनती रोज कहानी खाती रोटी पीती पानी कभी न करती शैतानी ये है मेरी गुडिया रानी मुझसे सुनती रोज कहानी गुडिया रानी, गुडिया रानी, गुडिया रानी ये है मेरी गुडिया रानी मुझसे सुनती रोज कहानी खाती रोटी पीती पानी कभी न करती शैतानी ये है मेरी घुडिया रानी मुझसे सुती रोज कहानी मचली जलकी है रानी जीवन उसका है पानी हाथ लगाओ तो ढर जाएगी बाहर निकालो तो मर जाएगी मचली जलकी है रानी जीवन उसका है पानी हाथ लगाओ तो ढर जाएगी बाहर निकालो तो मर जाएगी चोटी सी मुन्नी लाल गुलाबी चुन्नी पीले वाला सूट है चमचमाते बूट है चोटी सी मुन्नी लाल गुलाबी चुन्नी नरसरी में पड़ती हो सबको टाटा करती हो चाटा बाई बाई चाटा बाई बाई नाचमोर का सबको भाता जब वो पंपों को खैलाता कुहु कुहु का जोर मचाता गुम घुम कर नाच दिखाता नाचमोर का सबको भाता जब वो पंपों को फैलाता कुहु कुहु का जोर मचाता गुम घुम कर नाच दिखाता सर्दी आई है हवा चली है ताप मान नीचे गिरा है मौसम हुआ है ठंडा मौसम हुआ पर फिला स्वेटर पैनो मुझे डालो बर्फ में खेलो गोले फेको स्नो मैन बनाओ कर खूब मस्ती सर्दी आई है हवा चली है ताप मान नीचे गिरा है सर्दी आई है हवा चली है ताप मान नीचे गिरा है मौसम हुआ है ठंडा मौसम हुआ पर फिला स्वेटर पैनो मुझे डालो बर्फ में खेलो गोले फेको स्नो मैन बनाओ कर खूब मस्ती सर्दी आई है हवा चली है ताप मान नीचे गिरा है मोटी रानी के सुनो कहानी रोज खाती थी वो पकोडे बिर्यानी डाली रोटी से पेट नहीं भरता था खिचडी बिल्कुल हजम नहीं होती थी पर चली भी बर्फी और कच्चोरी गुलाब, जामन, हल्वा और पूरी रानी साहिबा के लिए थी जरूरी मोटी रानी की सुनो कहानी रोज खाती थी वो पकोडे पिर्यानी मोटी रानी, अरे मोटी रानी मोटी रानी की सुनो कहानी रोज खाती थी वो पकोडे पिर्यानी मोटी रानी की सुनो कहानी रोज खाती थी वो पकोडे पिर्यानी दाली रोटी से पेट नहीं भरता था खिचडी बिल्कुल हजम नहीं होती थी परजली भी बरफी और कचोरी गुलाब जामुन हालवा और पूरी रानी साहिबा के लिए थी जरूरी मोटी रानी की सुनो कहानी रोज खाती थी वो पकोडे पिर्यानी मोटी रानी अरे मोटी रानी सपने ले आ जारे ओनि दियारानी सपनो के देश से सपने ले आ अखियों को छूले ओ निंदियारानी तू अखियों में आके बस जा परी लोक में ले चल ओ निंदियारानी परियों से तो हमें मिलवा चांद की किर्णों पर ले चल ओ निंदियारानी चांद की सेर तो हमें करवा सितारों के पास ले चल निंदियारानी सितारों के संग तो ले चानि निंदियारानी जब तक रात है ओ प्यारी निंदियारानी हमारे पास तो रह जानि निंदियारानी दोड रहा है देखो घोडा राजा का रंगीला घोडा राजा का रंगीला घोडा रानी का जादुई घोडा राज कुमारी का चंगीला खोडा बंदर जी की शादी है सजावट कितनी सारी है कुता लोमडी करे तमाशा बंदर जी की शादी है हाथी को दिया दावत का काज देख भालू भी चकित है आज गाई को यल मुर्गा कवा बंदर जी की शादी है बंदर जी की शादी है मुर देखो नाच रहा मूठ धोल बजा रहा निमंत्रन सब को भेजा गया बंदर जी की शादी है बंदर जी की शादी है खुशी में सबने हिसा लिया शादी के मंडप में बंदर ने दाथों को दिखा दिया बंदर जी की शादी है सजावत कितनी सारी है अरे चिट्टी तुम्हारे पास इतने सारी रुपए है तुम इनका क्या करोगे? मैं इन रुपएओं को खर्च कर लूँगा मैं इनसे आइस क्रीम, खिलोने और चोकलेट लूँगा ठीक है, पर कुछ रुपए अपनी पीगी बैंक में भी डालना जैसे आलू का चालू करता है आलू का चालू अपने पीगी बैंक में कुछ पैसे डालता है? क्यूँ? तो सुनो आलू का चालू को जब ही मिलते दो चम के ले रुपए ये आलू का चालू लेता आइस क्रीम एक से दूसरा डालता बीगी बैंक में मगल बैंगन को बी को जब ही मिलते दो चम के ले रुपए ये दोनों से लेते आइस क्रीम कुछ नहीं डालते बीगी बैंक में आलू का चालू ने जो पैसे बचाए उनका कुछ खिया ना? क्या किया उन पैसों का? बताओ ना? सुनो पीगी बैंक में डाले हुए पैसे जड़ा जड़ा करके बढ़ गए आलू का चालू को जिस दिन जरूरत थी वही पैसे कामा गए झालू को जड़ा हुए नन्ना हाटी कया नदी में स्विम्मिंग सूट पहने तैरता रहा वो अपनी तोंद कम करने आठ महीने बाद भी वो तोंद कम ना कर पाया निराश हो कर अपनी मां के पास वो गया हम हाथियों को बड़ी तोनवाला इश्वर ने ही बनाया हिरन बनने का विचार तुम्हारे मन में कैसे आया दो बलो टो को एक जिन लिना एक मल पुआ माल पुए को लेकर उन दोनों में जगड़ा शुरू हुआ उसे समय एक चालक बंदर आप पहुंचा वह कहीं से जाओ एक तरह जो लाओ उसने कहा बिलो टो से माल पुए के दो तुकड़े कर वो उनको लगा तोलने तुकड़े ना थे एक समान तरह जो लगा दोलने इनको वज़न नहीं एक समान एक तुकड़ा वो खा गया तुकड़े पर तुकड़ा फिर वो बद मार्श खाता गया चालक बंदर सारा का सारा माल पुए चट कर गया बेचारे बिल्लों को उल्लों बना कर चला गया उस बिल्ली को देखो जरा कैसे हमें खूर खूर कर देख रही है अरे लेकिन वो हमें देख कर छुप क्यों गई एक सुन्दर सी बिल्ली पास में रहती है मखमली पंजों से इतरा कर चलती है गोट जैसी आखों से टुकड़ टुकड़ देखती है पास उसके जाओ तो दूर भाग जाती है गोल गोल कटोरे में दूध पिलाओ तो मुझे चाट चाट कर सारा पी जाती है मुझे जाती है इेहहाँडने आङँ हो प्रभ प्रॉझाँडने इेहाँडने आर। पापा ने दिया मुझे एक पिला अची शुन्दर राट को जाग के वो ठेट है बहरा घर पर सुबह साम वो मेरे संग खिलता है पुशी से अपने प्यारी पूल्च खिलाता है गेंद फेकने से पकड़ता है कूटकर गेंद फेकने से पकड़ता है कूटकर हम लो करने वाले को भगाता है भोक कर चिट्टी क्या तुम टीटू को जानते हो टीटू वो को ने चिनो दिदी ओहो तुम टीटू को नहीं जानते तो चलो उसे मिलका राते है टीटू है एक हाती का बखड़ा आज बुझानका मुश्का वर्दी उसकी बड़ी जोरदा चालो उसकी शानदार अपनी सून में पानी भरकर छिड़कता है आग पर फुस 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 आग है करती फिर धीरे से है बुझती पीटू की है एक प्यारी सकी नाम है जिसका कुकी दूनों मिलकर आग पुझाते हैं और मदद करते हैं सब की बाग वो कैसा देखता है चिट्टी बाग के शरीर पर काली पट्या होती है और वो बहुत ही शानदार देखता है तब तुम मुझे अभी क्या भी बाग देखना है दीदी ठीक है ठीक है रो मत अभी ले चलती हूं तुम्हें बाग दिखानी के लिए पापा पापा पाग पापा हम कौन है पाली पटियों वाली एक बड़ी नारंगी बिल्ली है पापा पापा हम है निवासी किस देश के सबसे बड़े महादेश एशिया के कहां है हमारा घर इस विशाल घाज भूमी पर कौन है हमारे रिष्टदार हमारे है नो प्रकार हमारे जितना शक्ति शाली कोई भी नहीं लेकिन हम में से तीन जाती आ रही नहीं बाग जी बाग जी देखिये यहाँ शान से खुर राते आप चले कहां आप तो है राशु पशु इस देश के आपकी रक्षा हम करेंगे आज से यहां मैं कहानी सुना रही हूं और बहां तुम जबाई दे रहे हो कम से कम मैं जात तो रहा हूं इधर देखो चिक्तिकी तो आँख लग गई है तो फिर तुम दोनों चाहते क्या हो क्या तुम यही कहानी एक नए मज़दार धंत सुना सकती हो जरूर पर कहानी सुनने से ज़ादा मज़ा देखने में आएगा चलो कितना मज़ा आएगा कितना मज़ा आएगा तबड़क तबड़क दोडने वाला घोडा हूं मैं अरे मोटे तजे दोड़ते देखा सीरोग नहीं पाता हूं मैं शक्ति शाली पैरों से मैं तेज दोड़ूँगा बड़े ही आसानी से ये दोड़ू जीतूँगा जीता हूं मैं हमेशा सब करते मेरी वहवा जीता हूं मैं हमेशा सब करते मेरी वहवा दिल्ले में कितना सुन्दर और कितना आलेशा हम घोडों के प्रकार नहीं 400 से कम शक्ति और फुर्टी में भी सबसे श्रेष्ट हम तबड़क तबड़क दोड़ने वाला घोड़ा तुम हो पर मैं मोटा जीत गया अब तुम ही देख लो भालू की हसी उड़ाने में आया मजा अबो बने अभेमान की भुख तो तुम सजा 14 नवंबर है हमारे इंडिया में बाल दिवस या चिल्डर्न्स डे इस देख भी हमें पढ़ाई से मलती है छुट्टी मस्ति करने की इजाज़त है मिलती टीचर बनाते है स्कूल को फान खेल कूद का लेते है हम आनन तौफे और चोकलेट हम में मिलते है सबसे टीचर ममी डैडी दादा दादी से इंडिया का भाविश्य है हम इंडिया को आगे ले जाएगा हर बच्चा इस दिन हमें आद है करना इंडिया को बनाएंगे सारे जाहां से अच्छा Happy Baldivas, Happy Children's Day Happy 14 November, Sabachoko Humsey Happy Baldivas, Happy Children's Day Happy 14 November, Sabachoko Humsey